नमस्कार दोस्तों, Gargi Classes पर आपका स्वागत है। डेट आज की नौ जुलाई दो हज़ार बाईस और देख लेते हैं इंडियन एक्सप्रेस की इंपॉर्टेंट न्यूज़ जो अभी हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। फर्स्ट जो न्यूज़ है वो है जापान के former prime minister Shinzo Abe, उनको असैसिनेट कर दिया गया। कल वो जब एक इलेक्शन रैली में स्पीच दे रहे थे तो उन पे अटैक कर दिया गया फायर आर्म से, मतलब गोली चलाई, इसकी वजह से उनकी डेथ हो गई। ठीक है, तो बेसिकली ये जापान के सबसे लंबे समय तक रहने वाले प्राइम मिनिस्टर रहे। दूसरी बात, इंडिया जापान टाइज आज की जो परिस्थितियों में जिस सिचुएशन में चल रहे हैं, जहां पर क्वाड भी एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है कि जहां पर यू एस, ऑस्ट्रेलिया, जापान, इंडिया चारों का कोलैबोरेशन है, ये सिक्योरिटी ग्रुप है और मेनली इंडो पैसिफिक रीजन जहां पर दो बड़े ओशियंस उनका वाटर कॉन्फ्लुएंस हो रहा है, उस रीजन को सिक्योरिटी वाइज देखने के लिए जो क्वाड का आइडिया था वो दो हज़ार सात छः सात के सात आठ के टाइम पे शिंजो अबे ने ही दिया था। फिर उसके बाद में वो इतना ज़्यादा कंटिन्यू नहीं कर पाया था क्वाड का आइडिया। फिर दो हज़ार सत्रह में डोकलाम इशू आता है जिसमें इंडिया चाइना की मिलिट्रीज कॉन्फ्रंट कर आमने सामने खड़ी हो जाती है, चुम्बी वैली इधर भूटान और सिक्किम वाले एरिया की बात करें तो फिर वहाँ पर फिर से शिंजो अबे ने ही कहा था कि चाइना लगातार एग्रेशन दिखा रहा है, हमें कहीं ना कहीं खुद को बहुत ज़्यादा स्ट्रांग बनाने की ज़रूरत है। तो क्वाड की बात फिर से आई और रिवाइवल होता है जिसमें पहले तो मिनिस्टीरियल लेवल पे मीटिंग्स होती हैं और फिर लीड लीडर्स के लेवल पे भी मीटिंग्स होने लग गई है। तो क्वाड का भी अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, आप जानते हो इस चीज़ को, हम बार बार कितना डिस्कस करते रहते हैं इस चीज़ को। इसके अलावा एक ये सवाल आता है कि ये अटैक क्यों हुआ शिंजो अबे पे, तो इसके पीछे बहुत से कारण बताए जा रहे हैं जिनमें मेन एक बताया जा रहा है अल्ट्रा नेशनलिज्म, मतलब राष्ट्रवाद की भावना बहुत ज़्यादा जगाने की कोशिश की, जिसके चलते कुछ धड़े वो बड़े नाराज़ थे शिंजो अबे से। ठीक है, इन्होंने अपनी तरफ से एक तो अपने कॉन्स्टिट्यूशन को रिव्यू करने की बात की थी। देखो, सेकंड वर्ल्ड वॉर जब ख़त्म हुआ था ना, उसके कुछ दिनों पहले ही आपको पता है जापान के हिरोशिमा और नागासाकी पे यू एस ए ने न्यूक्लियर बॉम्ब अटैक किया था, ठीक है, एटमी अटैक किया था। उसके बाद में जापान ने वॉर रिनाउंस, that means हम युद्ध नहीं लड़ेंगे, ऐसा कॉन्स्टिट्यूशन बनाया। अब वो वॉर रिनाउंस कॉन्स्टिट्यूशन के चलते आज जापान बहुत ज़्यादा कहीं ना कहीं चारों तरफ से घिरा हुआ है। एक तरफ नॉर्थ कोरिया, चाइना ये एग्रेशन दिखा रहे हैं, इसके अलावा रशिया है वो भी टेरिटोरियल डिस्प्यूट लेकर के खड़ा रहता है जापान के साथ में। तो ऐसे में एक तो जापान के कॉन्स्टिट्यूशन को रिव्यू करने की बात इन्होंने की थी, इसके अलावा नॉर्थ कोरिया और रशिया के साथ में जो टेरिटोरियल डिस्प्यूट्स हैं उनको उनको सॉर्ट आउट करने की बात की थी, और बाद में अपनी खुद की जो एक पोजीशन है जापान की उसको और ज़्यादा स्ट्रेंथन करने की कोशिश की। तो उसके चलते जब इन्होंने राष्ट्रवाद की भावना जगाई तो कोरिया और चाइना भी इस चीज़ को लेकर के खुश नहीं थे। कुल मिला के बात यह है कि इनकी सारी एक्टिविटीज़ जो कि जापान के लिए ही थी, बहुत ही ज़्यादा फोकस्ड, उस केस में कहीं ना कहीं प्रॉब्लम आ गई और उसी का कहीं ना कहीं ये नतीजा माना जा रहा है कि अटैक करवाया गया इनके अगेंस्ट में। ठीक है, इसके अलावा आप देखो कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर जब ख़त्म हुआ था तो यू एस के साथ में एग्रीमेंट हुआ था जापान का, पैसिफिस्ट ड्राफ्टिंग। इसमें क्या था, पैसिफिस्ट का मतलब जापान एग्रेशन नहीं दिखाएगा, लड़ाई नहीं करेगा किसी के साथ में, क्योंकि आपको पता है सेकेंड वर्ल्ड वॉर में एक्सिस पार्टीज़ की तरफ से था, एक्सिस जो ग्रुप था जिसमें जर्मनी, इटली और जापान, ये तीनों कंट्रीज़ ने लड़ाई लड़ी थी। साथ में अगेंस्ट में कौन थे, अलाइड, अलाई जो अलाई पावर्स थी, जिसमें ये जो आज पी फाइव बन के बैठे हैं यूनाइटेड यूनाइटेड नेशन में। तो देखो इंडिया के साथ में रिलेशनशिप बहुत हाई लेवल तक लेके गए हैं। अगर इंडिया रिलेशनशिप की हम बात करें तो टू प्लस टू डायलॉग होते हैं इंडिया और जापान के बीच में, जिसमें फॉरेन मिनिस्टर और डिफेंस मिनिस्टर दोनों तरफ से पार्टिसिपेट करते हैं। इसके अलावा acquisition and cross serving agreement, जिसमें जो कि एक मिलिट्री लॉजिस्टिक सपोर्ट है। इसका मतलब क्या हो गया कि जापान की नेवी या जापान की एयरफोर्स हमारी इधर कहीं आ आ जा रही है, तो उनको अगर ज़रूरत पड़ गई कि हाँ इमरजेंसी लैंडिंग करनी है, रिफ्यूलिंग करनी है, स्टे करना है, तो वो चीज़ की जा सकती है। एग्जैक्टली इंडियन नेवी जापान के पोर्ट्स को इनको यूज़ कर सकती है लॉजिस्टिक्स पर्पसेस के लिए। तो ये अपने आप में बहुत ही इंपॉर्टेंट एक acquisition and cross serving agreement था। इसके अलावा अगर देखें तो शिंजो अबे का कंट्रीब्यूशन अपने आप में बहुत ज़रूरी किस लिए माना जाता है, क्योंकि दो हज़ार सात में कॉड का जो आइडिया था वो मैं आपको ऑलरेडी बता ही चुका हूँ। दो हज़ार तेरह में आप देखो, दो हज़ार तेरह से लेकर अब तक चाइना ने चार बार हमारे साथ में कॉन्फ्रंटेशन कर लिया बॉर्डर एरियाज़ में। इसलिए शिंजो अबे का ये जो आइडिया है कॉड को रिवाइव करने का, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रहा हमारे साथ। साथ में अगर देखा जाए तो एक्ट ईस्ट फोरम, ये इसमें इंडिया के साथ एंगेजमेंट स्टार्ट की शिंजो अबे ने, जापान और इंडिया की एंगेजमेंट एक्ट ईस्ट फोरम। इसके चलते क्या है कि जो इंडो पैसिफिक रीजन है वहाँ पर दोनों कंट्रीज़ मिलकर के जितनी भी प्रोग्रेसिव एक्टिविटीज़ कर सकते हैं वो जी सेवन कंट्रीज़ में शिंजो अबे जापान को जब रिप्रेजेंट करते थे तो इंडिया को टेंशन नहीं रहती थी कि हाँ जी हमारे डोमेस्टिक इश्यूज़ को लेकर के कोई हमें क्रिटिसाइज़ करेगा क्या, क्योंकि हमारे डोमेस्टिक इश्यूज़ को लेकर के बहुत बार ऐसे मतलब मौके पे कई कंट्रीज़ चौके लगा देते हैं, वो वाली बात है। तो जी सेवन कंट्रीज़ में जब जापान को रिप्रेजेंट शिंजो अबे करते थे तो वो टेंशन नहीं रहती, कंफर्टेबल रहता था इंडिया उस केस में। जनवरी दो हज़ार इक्कीस में शिंजो अबे को हमने पद्म विभूषण भी दिया, जो कि हमारे यहाँ पर सेकंड हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है भारत रत्न के बाद में। ठीक है, तो ऐसे में शिंजो अबे का रोल बहुत इंपॉर्टेंट था। सो ओवरऑल देखा जाए तो अभी तक जो हमने पॉइंट्स देखे हैं ना, उन पॉइंट्स में इंडिया जापान रिलेशंस की मेन बात आ रही है। ठीक है, तो इनमें कुछ फैक्चुअल चीज़ें हैं जो आपके प्रीलिम्स में काम आने वाली है, कुछ आ, आपको ऐड ऑन करने के लिए, वैल्यू ऐड ऑन करने के लिए मेंस में काम आने वाली चीज़ें हैं, तो थोड़ा सा ध्यान रखना इनका।
नेक्स्ट हम आ गए हैं एक्सप्लेन पेज पे। इसमें एक आर्टिकल है, इसमें ये पूछा जा इसमें ये हम एनालाइज कर रहे हैं कि पसमानदा पसमानदा मुस्लिम्स कौन होते हैं जिन पर कि बीजेपी अभी फोकस कर रही है। ठीक है, ये इलेक्शन से रिलेटेड मुद्दा चल रहा है अभी, ठीक है ना। तो यूपी में अभी आप देखो जब बाई इलेक्शन हुए लोकसभा के, तो वहाँ पर उन एरियाज से, जैसे आप देखो आजमगढ़ और रामपुर, वहाँ पर बीजेपी जीती है। इसके पीछे कारण क्या रहा है? इसके पीछे मतलब आप देखो कि वहाँ के मुस्लिम वोट्स ने भी पार्टिसिपेट किया है बीजेपी के सपोर्ट में। तो वहाँ पर जो मुस्लिम्स हैं वो दलित मुस्लिम्स हैं, ओबीसी मुस्लिम्स हैं, उन्होंने बहुत सपोर्ट किया है। तो पसमानदा मुस्लिम्स कौन होते हैं, उन पर बीजेपी फोकस भी करना चाह रही है, तो वो जानते हैं। देखो पसमानदा वर्ड है पर्शियन वर्ड, इसका मतलब होता है वंस लेफ्ट बिहाइंड, वो लोग जिनको पीछे छोड़ दिया गया है। अगेन वही बात, downtrodden section in Muslim community, ये हम कह सकते हैं विद इन मुस्लिम कम्युनिटी। ठीक है, इनको डिप्रेस्ड क्लास भी बोला जा सकता है मुस्लिम्स में, जिनको जानबूझ करके एक्सक्लूड किया गया है। पसमानदा जो है एक अम्ब्रेला आइडेंटिटी बन चुकी है बैकवर्ड, दलित और ट्राइबल जो मुस्लिम्स हैं उनके लिए। कास्ट बेस्ड डिस्क्रिमिनेशन देखा जाए तो मुस्लिम्स में भी बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है, वो हम डिटेल अभी देखेंगे। पसमानदा मुस्लिम टर्म ये सबसे पहले नाइनटीन नाइंटी एट में अली अनवर अंसारी, इन्होंने, ये एक स्कॉलर थे, लीडर भी हैं, ठीक है, इन्होंने पसमानदा मुस्लिम वर्ड यूज़ किया था जब इन्होंने एक इंस्टीट्यूशन स्टैब्लिश किया जिसका नाम था पसमानदा मुस्लिम महज। ठीक है, और ये फॉर्मर राज्यसभा मेंबर भी रह चुके हैं अली अली अनवर अंसारी। अब देखो मुस्लिम्स में कास्ट कम्युनिटी कैसे काम करती है वो थोड़ा हम समझते हैं। देखो मुस्लिम सोसाइटी को हम तीन पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं। एक तो अशरफ्स, एक होते हैं अजलफ्स और एक होते हैं अर्जाल्स। अशरफ्स वो जो कि अपर माने जाते हैं, अपर कास्ट के, जिनको नोबल या एलिट मुस्लिम बोला जाता है। अजलफ्स कौन होते हैं? बैकवर्ड मुस्लिम, बट वो काम थोड़ा डिग्निफाइड करते हैं। और अर्जाल्स दलित मुस्लिम, जिनको बहुत ही ज़्यादा एक्सक्लूड करके रखा जाता है। तो इनको अगर हम हिंदू सिस्टम से कंपेयर करें तो अशरफ्स मतलब अपर कास्ट हो गई, अजलफ्स का मतलब हो गई मिडिल कास्ट, ठीक है, और अजर ओबीसीज मिडिल कास्ट मतलब अजलफ्स का मतलब क्या, जो इंडिया जो हिंदूज़ में जो ओबीसी होती है उससे कंपेयर कर दो, और अर्जाल्स अर्जाल्स हो गए जैसे S C S T community के होते हैं उस तरीके से। तो इस तरीके से ये तीन लेवल में डिवाइडेड होता है मुस्लिम सिस्टम की बात भी करें अगर हम कास्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से। अब इनको देखें अशरफ्स में कौन आते हैं, इनमें देखो एलिट्स आते हैं, या तो वो डिसेंडेंट्स हैं मुस्लिम्स जो कि अरेबिया, पर्शिया या टर्की से या अफगानिस्तान से आए हुए हैं। अरेबिया से आए हुए सैयद्स, पर्शिया से आए हुए शेख, टर्की से आए हुए या इनसे मुगल्स और पठान्स, इनके डिसेंडेंट्स जो हैं बोला उनको अशरफ्स बोला जाता है, वो हायर लेवल की हो गई। या फिर वो हिंदूज जो कि अपर कास्ट से बिलोंग करते थे उन्होंने इस्लाम को ज्वाइन किया, जैसे राजपूत, गौड़, त्यागी, उन्होंने इस्लाम को ज्वाइन किया हो, तो वो जाते हैं फिर किस में, अशरफ्स में, ठीक है। तो ये तो हो गई अपर कास्ट। फिर आ जाते हैं ओबीसीज में। अजलाफास अजलाफ्स जो हैं उनमें मिडिल कास्ट आते हैं। इनमें मेनली वो हैं जो कि क्लीन ऑक्यूपेशन को फॉलो करने वाले इंडिविजुअल्स थे जिन्होंने कन्वर्जन कर लिया और इस्लाम को ज्वाइन किया, जैसे कि मोमिन्स या फिर जुलाहा जो कि वीवर कपड़े से रिलेटेड एक काम वाम करते हैं वो, दर्जी या इद्रिस भी बोलते हैं उनको, टेलर। इसके अलावा राइंस या फिर कुंजाराज जो कि सब्जियां वब्जियां बेचने का काम करते हैं वो, तो वो आ जाते हैं किसमें, सेकंड कैटेगरी में, that is अजलाफ्स। और अर्जाल्स की अगर बात करें तो वो देखो, देखा जाए अर्जाल्स वर्ड ये सबसे पहले तो रिकॉर्ड हुआ था उन्नीस सौ एक की जो सेंसस हुई थी, ठीक है। उसमें अनटचेबल आ जाते हैं जैसे कि हलाल खोर, हेलाज, इसके अलावा लाल लाल बागीज या फिर स्केवेंजर्स, भंगीज, इस तरीके से धोबी, ये सारे के सारे किस में आ जाते हैं जो थर्ड कैटेगरी डाल रखी है कास्ट में, अर्जाल्स। तो ऐसे में ये डिवीज़न आप देख सकते हो। ओके, कंपैरिजन आप हिंदुइज्म से कैसे कर सकते हैं वो ऑलरेडी आपको मैंने बता दिया कि जो अशराफ्स हैं उनको आप सोशली आप कह सकते हो कि बिना कोई सोशल डिसेबिलिटी के हैं, एलिट्स हैं। इसके अलावा अजलाफ्स हैं उनको ओबीसी से कंपेयर कर सकते हो, ठीक है। अर्जाल्स हैं उनको हिंदू एससी एसटी इनसे कंपेयर आप कर सकते हो। इसके अलावा अगर देखें तो यूपीए फर्स्ट गवर्नमेंट के टाइम पे एक कमेटी कॉन्स्टिट्यूट की गई थी, राजेंद्र सच्चर कमेटी। उस कमेटी का काम क्या था कि सोशो इकोनॉमिक और एजुकेशनल कंडीशन को स्टडी करें इंडियन मुस्लिम्स में। तो उन्होंने भी कहा था कि जो लोअर कास्ट जो कैटेगरी है, ठीक है, अर्जाल्स, उनको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम का सामना करना पड़ रहा है इंडिया में, ठीक है, मुस्लिम्स में। इसके अलावा जस्टिस रंगनाथ मिश्रा कमीशन, इसने भी अपनी रिपोर्ट सबमिट की थी मई दो हज़ार सात में। तब भी कहा था, बोला कास्ट सिस्टम इंडिया की हर एक रिलीजियस कम्युनिटी में देखने को मिलेगी, कोई हिंदूज़ में ही नहीं चलती है, ये आपको मुस्लिम्स में, क्रिश्चियंस में, इन सब में देखने को मिलेगी, ठीक है। तो ये चीज़ें क्या शो करती है कि कास्ट सिस्टम जो कि इंडिया के लिए यूनिक है वो हर एक रिलीजन में देखने को मिलती है। अब बात आती है कि जो पसमानदास हैं, ये पसमानदा ये कितने परसेंट है टोटल पॉपुलेशन के। वैसे सच्चर कमेटी ने तो ये कहा था कि जो टोटल ओबीसी, टोटल जो मुस्लिम कम्युनिटी की पॉपुलेशन है ना, उसमें से ओबीसी और एससी एसटी कॉन्स्टिट्यूट करती है अराउंड फोर्टी परसेंट, ठीक है। बट अगर देखा जाए तो जो पसमानदा एक्टिविस्ट हैं जो कि मुस्लिम्स में ओबीसी और मुस्लिम्स में एससी एसटी कम्युनिटी के लोगों की अपलिफ्टमेंट के लिए काम करते हैं, उनका ये कहना है कि इंडिया की जितनी मुस्लिम पॉपुलेशन है ना उसमें eighty to eighty five percent पसमानदाज हैं। बोला इनको रिजर्वेशन का बेनिफिट मिलना चाहिए। वैसे एटीन सेवेंटी वन की जो सेंसस थी ठीक है, लॉर्ड मेयो के टाइम पे फर्स्ट सेंसस अठारह सौ इकहत्तर, ठीक है। तो उसमें ये था कि इंडिया के जितने मुस्लिम्स हैं उनमें केवल उन्नीस परसेंट मुस्लिम्स ऐसे हैं जो कि अपर कास्ट के हैं, बाकी बचे हुए क्या हो गए, लोअर कास्ट के। इसके अलावा अशरफ और पसमानदा आइडियोलॉग की बात करें तो इसका रेशो क्या निकल के आ रहा है कि अशरफ्स जो हैं वो तो हैं कितने, यहाँ पर देख सकते हो ट्वेंटी, और पसमानदा कितने हैं एटी, मतलब लोअर कास्ट अपर कास्ट का रेशो इस तरीके का है मुस्लिम्स में। अब फिर ये बोला जाता है कि जब इंडिया का पार्टीशन हुआ तो बहुत सारे अशरफ्स थे वो तो जान बचा करके निकल लिए, कहाँ पे, पाकिस्तान में, चाहे ईस्ट पाकिस्तान जाए चाहे वेस्ट पाकिस्तान में जाए। पीछे से रह गए कौन, जो पशमानदास थे वो तो रह गए और अशरफ्स की आ गई कमी। तो ऐसे में ये कंसिडर किया जाता है कि पचासी परसेंट टोटल जितने मुस्लिम्स हैं उनमें से वो तो हैं पशमानदास और पंद्रह परसेंट रह गए अशरफ जो कि एलिट क्लास से बिलोंग करते हैं, मतलब पैसे वाले जो क्लास होती है वो। तो इस तरीके से रेशो हम अंडरस्टैंड कर सकते हैं। चाहते क्या है ये पशमानदास, इनका कहना ये कि है कि एक तो धर्म के नाम पर जिस तरीके से प्रॉब्लम आती है, ठीक है, बोले उसके चलते सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है बोले पशमानदास को, है ना। और जो भी इश्यूज़ उठते हैं उन इश्यूज़ को साइडलाइन करते हुए ये चाहते हैं कि जिस तरीके से S C S T O B C को रिजर्वेशन हिंदूज़ में मिला हुआ है, बोले उसी रिजर्वेशन में हमें भी ऐड कर दिया जाए और S C S T O B C community के हिसाब से रिजर्वेशन मिले, जिससे जॉब्स में भी रिप्रेजेंटेशन हो, इलेक्शन के टाइम पे भी हमारा रिप्रेजेंटेशन प्रॉपर हो, और गवर्नमेंट भी है जिसमें देखा जाए तो गवर्नमेंट रन जो माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशंस हैं जहाँ पर गवर्नमेंट फंडिंग आती है, ठीक है, धर्म के नाम पर जो माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशंस हैं उनको जिनमें गवर्नमेंट फंडिंग आती है, बोला वहाँ पर भी हमारा रिप्रेजेंटेशन प्रॉपर हो। कुल मिला के इनकी डिमांड ये है कि मुस्लिम जो टर्म है, एक अम्ब्रेला टर्म मुस्लिम, बोला उसके नाम पर हमें बोला साइडलाइन कर दिया जाता है, तो ऐसे में हमें प्रॉपर रिजर्वेशन, प्रॉपर रिकग्निशन मिलना चाहिए। यहाँ तक कि आप देखोगे मुस्लिम लीग नाइनटीन ज़ीरो सिक्स में स्टैब्लिश हुई थी, उसको भी क्रिटिसाइज़ किया था उस टाइम के जो आ, ये जो मतलब लोअर कास्ट से बिलोंग करने वाले मुस्लिम्स थे, जिनमें एक लीडर थे अब्दुल कयूम, उन्होंने जो कि जुलाहा वीवर कम्युनिटी से बिलोंग करते थे, उन्होंने सीधा ये कह दिया था मुस्लिम लीग के लीडर्स को कि जी आप कहते हो कि मुस्लिम लीग जो है सभी मुस्लिम को रिप्रेजेंट करती है, बोले मैं अपोज करता हूँ, बिल्कुल भी रिप्रेजेंट नहीं करती है। बोले मुस्लिम लीग में एलिट्स ज़्यादातर हैं, जो ये जो हम पसमानदास की बात कर रहे हैं, बोले इनका रिप्रेजेंटेशन प्रॉपर था ही नहीं। और यही चीज़ आज के टाइम पर भी सवाल उठाए जाते हैं। पसमानदा लीडर्स हैं, उनका ये कहना है, जिसमें जो दलित मुस्लिम्स भी आ गए, उनका ये कहना है कि हमें S C S T category में डाल दो, ओ बी सी कैटेगरी में डाल करके रिजर्वेशन का बेनिफिट मिले। दूसरी चीज़ कि हमारे खिलाफ में जो भी कोई इशू आते हैं तो उनको हमें S C S T prevention of atrocities act है नाइनटीन एटी नाइन का है ये, एटी एट या एटी नाइन का, तो बोले इस एक्ट के बेसिस में हमें प्रोटेक्शन दिलाओ आप, है ना। तो ओवरऑल देखा जाए तो ये जो दलित्स हैं, मुस्लिम दलित्स, ठीक है, इन पर फोकस कर किया जा रहा है और इसी पे मेन फोकस है, और इन्हीं के चलते अभी बी जे पी को रामपुर और आजमगढ़ में जीत मिली है और इन्हीं पे अब फोकस किया जाएगा बीजेपी के द्वारा। ये बातें चल रही हैं अभी पॉलिटिक्स में, ठीक है। तो ऐसे में हमने मुस्लिम कम्युनिटी में जो कास्ट सिस्टम है वो भी अंडरस्टैंड किया और साथ में ये भी जाना कि किस तरीके से पास्ट में इनका क्या एवोल्यूशन रहा, डेवलपमेंट रहा, ठीक है। आगे चलते हैं। नेक्स्ट है देखो ऑपरेशन ब्लू स्टार, जो अमृतसर में जो इशू क्रिएट हुआ था उस टाइम पर, जब आप देखो यहाँ पर अकाली दल और दूसरी तरफ निरंकारी, इन दोनों के बीच में जब क्लैश हुआ था ज़बरदस्त, तो उसके चलते अमृतसर का जो गोल्डन टेम्पल था वहाँ पर मिलिटेंट्स बहुत ज़्यादा गैदर हो गए थे। तब आर्मी बुलवाई गई थी ऑपरेशन ब्लू स्टार के अंडर, जब प्राइम मिनिस्टर थी इंदिरा गांधी। फिर उस पूरे इस ऑपरेशन के अंडर में फिर बाद में मिलिटेंसी को सरेंडर करने की बात की गई थी और हुआ भी था। अब उस उसी से संबंधित एक ब्यूरोक्रेट हैं जो रिटायर हुए हैं अभी, मतलब रिटायर हो चुके थे, तो उन्होंने अपनी जीवनी लिखी है कि मेरा क्या एक्सपीरियंस वहाँ पे रहा था बेसिकली। और वो अगर ब्यूरोक्रेट का नाम भी देखो तो नाम है इनका रमेश इंदर सिंह, ठीक है। वो देखो चीफ सेक्रेटरी ऑफ पंजाब के तौर पे काम कर चुके हैं और डेप्यूटी कमिश्नर ऑफ अमृतसर थे। कब? जब ये गोल्डन टेम्पल में ऑपरेशन ब्लू स्टार कंडक्ट हुआ था। तो इन्होंने अपनी जुबानी बात बताई है कि क्या क्या सिचुएशन वहाँ पे चल रही थी। सबसे एक पॉइंट, एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट तो ये बताया जा रहा है कि ये जो मिलिटेंसी राइज हो रही थी उस टाइम पे पंजाब में, बोलो उसमें खालिस्तान का मूवमेंट के तौर पे हम ऑब्जर्व करते हैं, बोले बोलो उसमें खालिस्तान की डिमांड ज़्यादा नहीं थी। इवन जो उस मिलिटेंसी को लीड करने वाला जो था जरनैल सिंह भिंडरांवाले, उसने भी अपने एक इंटरव्यू में कहा था कि बोले कि खालिस्तान की मैं डिमांड नहीं कर रहा हूँ, पर गवर्नमेंट अगर खालिस्तान की डिमांड को पूरा करती भी है और खालिस्तान जैसा कुछ बनाती है तो बोला मैं एक्सेप्ट करने से मना नहीं करूँगा, पर मेरी मेन डिमांड खालिस्तान नहीं है। ऐसे करके समथिंग बात हुई थी, तो इन्होंने बताया। इसके अलावा देखा जाए कि एक सर्वे करवाया गया था दिल्ली के प्रोफेसर के द्वारा नाइनटीन एटी फाइव में, जब ये ऑपरेशन ब्लू स्टार हो चुका था उसके बाद में, तो पता पड़ा था कि पंजाब की पॉपुलेशन में केवल छः परसेंट लोग ही ऐसे थे जो कि खालिस्तान की आइडिया को आइडिया को प्रमोट करना चाह रहे थे कि हाँ जी ये खालिस्तान जैसा एक कंट्री अलग से बन जाए। पर खालिस्तान की अगर बात करें ना तो सही में इसकी एक जो फॉर्मल डिमांड शुरू हुई थी वो नाइनटीन एटी सिक्स में हुई, जब फाइव मेंबर्स पे जो पंथिक कमेटी थी वो कॉन्स्टिट्यूट हुई कि हमें खालिस्तान बना देना चाहिए, आने वाले टाइम पर इस तरीके की प्रॉब्लम ना हो जहाँ पर मिलिटेंसी का इशू राइज होता रहे, लोग हथियार उठा करके और फिर बाद में इस तरीके की क्रांतियाँ करें। पर वही चीज़ें इन्होंने बताया कि ऑपरेशन ब्लू स्टार जो कंडक्ट हुआ था उसके पीछे के प्रोविज़न कुछ अलग थे। इसके अलावा मिलिटेंसी को बढ़ावा देने में पाकिस्तान ने कोई कमी नहीं छोड़ी थी। कैसे?
यूनाइटेड स्टेट्स ने पाकिस्तान के साथ में देखो एग्रीमेंट्स कर रखे थे कोल्ड वॉर पीरियड के टाइम पे। एक तो सेंटो था, एक तो एक था सीएटो। इनके अंडर में क्या था, पाकिस्तान को लीडिंग रोल मिला हुआ था। ये ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशंस थे नेटो की लाइन पे ही कि हाँ जी कोई डिफेंस इशू आएगा तो देख लेंगे हम यहाँ पे एशिया वाले एरिया में भी, ठीक है। तो पाकिस्तान पर विश्वास करता था उस टाइम पे यू एस, पैसा भेजता था। अब उस टाइम पर आपको पता है यू एस एस आर ने इन्वेड कर रखा था अफगानिस्तान में, तो यू एस एस आर को भगाने के लिए पाकिस्तान के साथ में ट्रेनिंग दी गई थी मुजाहिदीनों को, और जो कि आज तालिबान बन के बैठे हुए हैं। तो वो जो पैसा दिया जाता था ना पाकिस्तान को, उस पैसे को पाकिस्तान पंजाब में इंस्टेबिलिटी लाने के लिए भी यूज़ करता था, ठीक है। फिर बाद में देखा जाए तो पाकिस्तान ये भी क्लेम करता है कि हमने अब पंजाब में मिलिटेंसी को कम करने में सेल्फ हेल्प की थी। जैसे उस टाइम की प्राइम मिनिस्टर बेनज़ीर भुट्टो, उन्होंने बताया कि किस तरीके से मिलिटेंसी को प्रमोट करने के लिए पाकिस्तान से फंडिंग जा रही है, कहाँ पे, इंडिया में। तो प्राइम मिनिस्टर हमारे थे उस टाइम पे राजीव गांधी, तो उन्होंने उनसे ये कमिटमेंट मांगा कि इन्फॉर्मेशन तो मैं सारी दे दूंगी, बेनज़ीर भुट्टो ने ये कहा, पर आपको ये गारंटी देनी होगी कि आप सियाचिन से अपने फोर्सेस को विड्रॉ कर लोगे। फिर वो ऑपरेशन ब्लू स्टार तो हुआ कि पूरा कंट्रोल आ ही गया था, मिलिटेंसी बहुत हद तक कंट्रोल आ गई थी पंजाब में, ठीक है। पर फिर बाद में ये ब्लेम लगता है कि राजीव गांधी ने अपनी बात को माना नहीं, मतलब सियाचिन पे अभी भी हमारे ट्रूप्स हैं, बेशक हैं वहाँ पे अभी भी। तो ये थोड़ा सा हिस्ट्री बताई जा रही है हल्की सी। तो operation blue star, emergency period, इनके बारे में थोड़ा सा आप U P S C point of view से ज़रूर पढ़ लेना, ठीक है ना। आगे चलते हैं। वर्ल्ड पेज पे एक न्यूज़ है, देखो जो बाइडन ने एक एक और जो बाइडन ने एक ऑर्डर डिक्लेयर किया है। ऑर्डर क्या है कि अभी आपको पता है ना, यू एस ए के सुप्रीम कोर्ट ने अपनी तरफ से वर्डिक्ट दे दिया कि जो भी यू एस ए के स्टेट्स अबॉर्शन को बैन करना चाहते हैं वो बैन कर सकते हैं। और जो रॉय वर्सेस वेड केस था नाइनटीन सेवेंटी थ्री का, उसमें जिसको एक लीगल राइट तक बोल दिया गया था कि हाँ जी एक अधिकार है इंडिविजुअल का, पर्सनल राइट है अबॉर्ट करवाना, अबॉर्शन को, उसको ओवरटर्न कर दिया। तो ऐसे में जो बाइडन ने अभी ऑर्डर डिक्लेयर किया है, अब वो ऑर्डर का इम्पैक्ट पूरे यू एस ए पे नहीं जाएगा, एक चीज़ आप ध्यान रखना, क्योंकि यू एस ए में आपको पता है कि हमारे जिस तरीके से सेंट्रल गवर्नमेंट पावरफुल है ना, वहाँ पर अगर पावर्स की बात की जाए तो स्टेट गवर्नमेंट्स के पास में ज़्यादा पावर्स हैं, ठीक है ना। तो ऐसे में जो बाइडन ने जो ऑर्डर डिक्लेयर किया है वो ऑर्डर इम्प्लीमेंट उन्हीं स्टेट्स में होगा जिन स्टेट्स में इस चीज़ को एक्सेप्ट किया जाएगा कि हाँ जी अबॉर्शन को एक पर्सनल राइट के तौर पे कंसिडर करना चाहिए। जहाँ जहाँ पर भी रिपब्लिक गवर्नमेंट चल रही है, कंजर्वेटिव्स की गवर्नमेंट चल रही है, जिन्होंने पहले ही बैन कर रखा है इसको, अबॉर्शन को, वहाँ पर ये जो बाइडन का ऑर्डर काम नहीं करेगा वहाँ पे, ठीक है ना। जबकि इंडिया में भी तो आपको पता है कि ऑर्डर सेंट्रल गवर्नमेंट कुछ इशू कर दे तो उस केस में फिर स्टेट गवर्नमेंट्स को वो चीज़ें माननी होगी, और अगर नहीं मानेंगे तो आर्टिकल थ्री सिक्सटी फाइव के अंडर में आपको पता है एक्शन लिए जा सकते हैं। वो एक अलग बात है कि इतनी ज़्यादा ग्रेवर सिचुएशन नहीं निकल के आती है पर हम यू एस ए का कंटेक्स्ट देख रहे हैं तो पॉइंट क्या निकल के आ रहा है कि जो बाइडन ने जो ऑर्डर डिक्लेयर किया है कि अबॉर्शन को एक अधिकार के तौर पे ही देखा जाए, वो पूरे यू एस ए में अप्लाई नहीं होगा। बस मेन पॉइंट इतना सा था, क्योंकि वो प्योर फेडरेशन है, वहाँ पर स्टेट गवर्नमेंट्स के पास में ज़्यादा पावर्स है। ओके, अब स्टेट गवर्नमेंट के पावर साथ में ज़्यादा है तो जिन कंजर्वेटिव स्टेट्स ने अबॉर्शन को बैन कर रखा है वो तो देखो अलाउ करेंगे नहीं अबॉर्शन, और बाकी स्टेट्स कर सकते हैं जो बाइडन के इस ऑर्डर पे। बाकी देखने वाली बात है कि एक नेशनल लॉ लाने की बात भी की जा रही है रॉय वर्सेस वेड को रिवाइवल देने के लिए, इसका मतलब अबॉर्शन को एक अधिकार बनाने के लिए। ठीक है, तो ये मुद्दा हम बहुत बार अच्छे से डिस्कस कर चुके हैं। वैसे आगे चलते हैं, नेक्स्ट हम आगे इकोनॉमी पेज पे देखो F S I B, that means Financial Services Institution Bureau, इसने अभी क्या कहा है, जो इंडियन बैंक एसोसिएशन है उसको ये कहा है कि आप इंस्टीट्यूशन स्टैब्लिश करो जहां पर कुछ इंडिविजुअल्स को अप, मतलब एक तरीके से पिक किया जाए और उनको ट्रेनिंग दी जाए जिससे कि वो फ्यूचर में पब्लिक सेक्टर बैंक्स को लीड कर सकें। बेसिकली क्या होता है देखो कि जो पब्लिक सेक्टर बैंक्स है ना उसमें सी ई ओ है, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर, ठीक है, या फिर डायरेक्टर हैं, इनके अपॉइंटमेंट के लिए अच्छे एलिजिबल कैंडिडेट्स की हमेशा कमी रहती है। ठीक है, वो कमी क्यों रहती है? क्योंकि ट्रेनिंग प्रॉपर नहीं हो पाती, तो उनके अपॉइंटमेंट में आती है प्रॉब्लम। तो अगर हम एफ एस आई बी इसकी बात करें तो ये गवर्नमेंट ने अभी रिसेंटली ही ये इस्टेब्लिश की हुई बॉडी है। बेसिकली ये इसका काम क्या, गवर्नमेंट के द्वारा इस्टेब्लिश की हुई ये बॉडी है जिसका काम क्या है कि पब्लिक सेक्टर बैंक्स में जो हायर अथॉरिटीज़ की जो पोस्ट होती है वहाँ पर अपॉइंटमेंट के लिए इंडिविजुअल्स को ट्रेनिंग दिलाने के लिए एक प्रोविज़न किया जा रहा है। ट्रेनिंग हो, उनकी लर्निंग हो, स्किल डेवलपमेंट हो, अपग्रेडेशन हो, जिससे क्या हो जाए कि वो आराम से टॉप लेवल के जो डिसीजंस हैं वो ले सके। जैसे उनका प्रॉपर ग्रूमिंग हो सके, जो भी उनके पास में नॉलेज है उनका एक कह दो कि एथिकल अंडरस्टैंडिंग डेवलप कर दी जाए उनमें कि भाई आप इतनी बड़ी पोस्ट पे बैठे हो तो आप गलत यूज़ नहीं करोगे अपनी पोस्ट का। तो वो सारी चीज़ें करने के लिए एफ एस आई बी ने अपनी तरफ से क्या कहा है इंडियन बैंक एसोसिएशन को कि भाई आप जल्दी से जल्दी इंस्टीट्यूशन या फर्म्स को अपॉइंट करो जहां पर हम लीडरशिप तैयार कर सके आने वाले टाइम पर पब्लिक सेक्टर बैंक्स में हायर पोस्ट पर अपॉइंटमेंट्स के लिए। ठीक है, इसके पहले देखो बैंक बोर्ड ब्यूरो जो था ना वो काम किया करता था अपॉइंटमेंट्स को लेकर के, जो जो टॉप लेवल पे सी ई ओ की लेवल की जो अपॉइंटमेंट होती थी ना वो। अब यहाँ पर मेन काम क्या है कि देखो आज के टाइम पर आपको पता है कि किस तरीके से टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट कितना हो गया, तो आने वाली जो अपॉइंटमेंट्स होंगी उनमें डिजिटली एक्सपर्टाइज होने वाला इंडिविजुअल, डिजिटली एक्सपर्ट होना चाहिए, स्ट्रेटेजिक थिंकर होना चाहिए कि कब कौन से एक्शन कैसे लेने हैं, साथ में एक कोलैबोरेटिव मैनर में काम करे। जैसे कि एक ग्रुप को एक साथ अगर ग्रूमिंग की ट्रेनिंग दी जाती है, ठीक है, तो वो लोग जब अपॉइंट होंगे अलग अलग पब्लिक सेक्टर बैंक के सी ई ओ के तौर पे या फिर डायरेक्टर्स के तौर पे, तो कोई भी कलेक्टिव डिसीजन लेने की बात आएगी ना, तो उनमें एक टीम स्पिरिट का काम आएगा, ठीक है, एक टीम की जो स्पिरिट होगी वो आएगी, क्योंकि इन लोगों को साथ में ट्रेनिंग मिलेगी और फिर उसके बाद में उन लोगों की अपॉइंटमेंट होगी उनके बैंक के टॉप लेवल पे। तो इससे ये एक्सपेक्टेड है कि कुछ ढंग का काम हो पाएगा हमारे बैंकिंग सिस्टम में जो इश्यूज आते हैं वो। यहाँ पर देख सकते हो कि पहले तो क्या था, बैंक बोर्ड ब्यूरो था, वो एप्लीकेशन मंगवाता था, ठीक है, अलग अलग जो भी पब्लिक सेक्टर बैंक्स हैं कि आप अपने सीनियर मैनेजर्स की लिस्ट भेज दो, किस किस को आप अपने अपॉइंट, किस किस को एलिजिबल समझते हो कि आप उनको सी ई ओ या फिर डायरेक्टर के तौर पे अपॉइंट कर सकते हो पब्लिक सेक्टर बैंक। फिर वो लिस्ट आती थी, उस लिस्ट में से देखा जाता था कि वो कौन किसको अपॉइंट किया जाए। तो वो अपॉइंटमेंट जो थी ना, उसके पहले उन सीनियर मैनेजर्स की कोई ट्रेनिंग नहीं थी, कोई ग्रूमिंग नहीं थी, कोई वहाँ पर कोई तरीके का कंडक्शन नहीं था, इंडक्शन नहीं था जिससे कि वो कोलैबोरेट करने की भी सोच सकें। अब उस चीज़ को ठीक करने के लिए F S I B programme start किया है। अब देखने वाली बात यह है कि चांसेस तो ये हैं कि प्रोग्राम थोड़ा सक्सेसफुली काम करेगा, जिससे कि पब्लिक सेक्टर बैंक अच्छा परफॉर्म कर सके। पब्लिक सेक्टर बैंक का मतलब समझ गए ना, गवर्नमेंट बैंक्स, ठीक है ना। तो ये चीज़ यहाँ पे बताई जा रही है, ठीक है। आगे चलते हैं। इसके आगे सेंट्रल गवर्नमेंट ने स्टेट्स को ये कहा है कि जो गति शक्ति प्लान है बोलो उसको हम बहुत जल्दी से इम्प्लीमेंट करना चाहते हैं, प्रोजेक्ट्स को टाइम पे कंप्लीट करेंगे तो इससे एक वर्चुअस साइकिल चलेगा। वर्चुअस कैसे? प्रोजेक्ट में इन्वेस्टमेंट आएगा, टाइम पे कंप्लीट होगा तो इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ अच्छे से होंगी, तो और पैसा बनेगा तो और इन्वेस्टमेंट आएगा। इस तरीके से ये वर्चुअस साइकिल चलाने की बात की जा रही है। तो प्रधानमंत्री गति शक्ति प्रोग्राम है, इसके बारे में एक बार आप ज़रूर पढ़ोगे U P S C point of view से। बस इस डिस्कशन में इतना ही है। Thank you very much for watching this video.